दीन थाना पुलिस ने पारशद के घर हुई चोरी का किया खुलासा दीन थाना पुलिस ने करीब 20 दिन पूर्व पारशद गीता देवी के घर पर हुई चोरी का खुलासा करते हुए आरोपी को गिरफतार किया है और सोने चांदी के जेवरात को बरामद किया है थाना दिकारी रगुवीर सिंग ने बताया कि दिनाग 18 मई 2021 को पारशद गीता देवी के पुत्र गिरीश शर्मा पुत्र और प्रकास जाती ब्रहामन उम्र 27 साल निवासी लोहा मंडी डींग ने थाना डींग में रिपोर्ट दर्ज कराई कि मैं वह मेरे परिवार जन अपने लोहा मंडी इस इतनी वास पर सो रहे थे मैं अपने कमरे में सोया हुआ था इस दोरान सुभा करीब पांच बजे मैं सोकर उठा तो देखा कि मेरे कमरे में रखी गोद्रेज की अलमारी का दर्वाजा खुला हुआ था था उसमें रखा सामान अस्त व्यस्त पड़ा था चोरी का शक होने पर अलमारी का सामान देखा तो अलमारी में रखे हुए सोने चांदी के जेवात अलमारी से गायब हो गए जिसके सूचना डिंग थाना पुलिस को दी सूचना देते हुए डिंग थाने में मुकदमा दर्ज क थाना दिकारी रगुवीर सिंग ने बताया कि सूचना मिलते ही पुलिस हरकत में आई और तरह तरह एंगल से चोरी की छानविंच शुरू कर दी कस्वे डीग में जिनांत 17 मई 21 तो रातरी में गीता देवी पार्शत के घर में नकब जनी हुई थी जिसका मुद्मा उनके पूत्र ग्रीश ने दन्व करवाया था मामले की गंबीरता को देखते हैं सिर्मान एस्पी शाब ने शिर्मान अडिस एस्पी गूलाजी मेना वह सियो शाब मदन जेव साब के नितरत्व में मेरे दिन टीम गठीद करके खलास के लिए लगाए टीम ने तक्नी की साधनों संदिक लोगों से पूस्ताच हुए परि राज्जू पुत्र रामदन जाती घूजर निवासी दिदावली को गिर्बदार किया है उसके तब्जे से संपूर जेवरात दो मुबाइल फोन और नगदी जो बच्चों के गुल्लक में रख्यूई थी वो सभी ब्रामद कर ली गई है मुल्जिम पुलिस शिरासत में है अन्य कोई चोरी या और किसी नकब जनी में तूस्ताथ जारी है संभवत या किसी दूसरी वारदात में भी हो सकता है